तथा 75 जिलों के सभी जिलादक्सों की ये एक अठा अतिमहत्रपूर्ण बैठक बुलाई है और आज की इस बैठक में परतेग जिलावार उसके अंतरगत आने वाली सभी विधानसबा की सीटों की पर्देश में अगले वर्ष के सुरू में होने वाले विधानसबाम चुनाव की पार्टी की त्यारी को लेकर सभी जरूरी पहलों पर गहन समिक्षा की जाएगी जिसके तहर सबसे पहले दिनांग 21 अक्टूबर से पर्देश की परतेग विधानसबा की सीट में पार्टी के सभी पोलिंग बूथों के पदा अधिकारियों की चुनाव की त्यारी को लेकर चल रहे कैडर वे समेलनों आदी की प्रगती रुपोर्ट ली जाएगी रुपोर्ट में जिले की किसी भी विधानसबा की सीट में कमी मिलने पर फिर उसे दूर करने के लिए अब इने केवल एक सब्ता का ही समय दिया जाएगा इस परकार से परदेश की सभी 403 विधानसबा की सीटों पर पार्टी की चुनावों की त्यारी को लेकर आज विस्तार से रुपोर्ट ली जाएगी इसके साथ साथ चुनाव के दुरान पार्टी के सभी छोटे बड़े पदाधिकारियों व्यकारे करताओं को तथा पार्टी के उमीदवारों को भी किन किन खास बातों का ध्यान रखना है तो उसके बारे में भी आज इनको जरूरी जानकारी दी जाएगे इसके इलावा पार्टी के काम्यावी के लिए अन्य और भी जरूरी दिशा निर्देश दिये जाएंगे इस संदर्व में खास कर विरूदी पार्टियां किसम किसम के साम दाम दंड भेद आदी हतकंडे इस्तेमाल करके जो ये अपने अपने पक्ष में हवा बनाने में लगे हैं तो उससे भी इनको सचेट किया जाएगा और उनके जवाब वैतोड में पार्टी के लोगों को अभी से ही चुनाव होने तक क्या-क्या जरूरी कदम उठाते रहना है तो उसके बारे में भी आज इनको काफी कुछ विस्तार से जानकारी दी जाएगी इसके साथ ही बीजेपी सप्पा वै अन्यव विरोधी पार्टियां भी अपने अपनी कम्यों पर परदा डालने के लिए जो ये सुनाव को हिंदू-मुस्लिम रंग देने में पूरे जी जान से लगी है तो उससे भी पार्टिय के लोगों को शहर-शहर वै गाउं-गाउं में जाकर अभी से ही साबधान करने का भी कारिये सुरू कर देना है इसके बारे में भी आज की बैठक में इनको बताया जाएगा जिसे फिर ये लोग अपने अपने छेतर में जाकर बताएंगे इसके इलावा यहां मैं ये भी कहना चाहूंगी कि परदेश में जो भी विरोधी पार्टी यह सत्ता में आसीन रही है और भाजपा अभी भी सत्ता में आसीन है तो इनकी सरकार की रही आम जन विरोधी नितियों के बारे में बताने के साथ साथ बीएसपी सरकार की रही जन हितेसी नितियों के बारे में भी पार्टी को परदेश की जनता को जरूर बताना है ताकि याँ फिर से सन 2007 की तरह ही उने अपनी पूर्ण भहुमत की सर्वजन हिताय वे सर्वजन सुखाय की नितियों पर आधारित सरकार बन सके वैसे इस मामले में आप लोगों को ये विदित है कि बीएसपी की चारों रही सरकारों ने पर देश में हर मामले में वे हर स्तर पर यहां अन्याय अपराद भै वे भ्रस्टाचार मुक्त तथा विकास युक्त वातावरन पैदा करने के साथ साथ विसेश कर कमजोर वर्गों, गरीबों, मस्दूरों, बेरोजगारों, किसानों, छोटे वेपारियों अब हम अन्य महनत कस लोगों के हितों के लिए भी जो अनेको इतिहासिक वे अतिमहत्रपूर्ण कारिय किये हैं तो उन्हे पर देश की जनता अभी तक भी भूली नहीं हैं जिससे खास ध्यान में गोट मांगना हैं, ये भी इनको बताया जाएगा, इसके साथ ही यहां मेरा ये भी कहना है कि यूपी की जनता ने आजादी के बाद यहां सुरू में काफी लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी वे बाद में सपा बीजिपी एवं बीएस्पी आदी का बिशाशनकाल देखा ह लेकिन इस मामले में परदेश की जनता अपनी पूरी मानदारी से ये बताए कि इन सभी पार्टीों के शाशनकाल में से किस पार्टी का हर मामले में वे हर स्तर पर भैतरी शाशनकाल रहा है यह मैं मीडिया के माध्यम से परदेश की जनता से पूछना चाहती हूँ तो फिर परदेश के आम जनता अब हम दवी जुवान में विरूदी पार्टियों के लोग भी यही कहेंगे कि बीएसपी का ही बहतरी शाशन काल रहा है इसलिए परदेश की जनता को अब मेरा यही कहना है कि उन्हें अपने हित्व कल्यान को ध्यान में रखकर वैस चुनाव म किसी भी भावना में न भैकर तथा इनके परलोवन भरे चुनावी घोसना पत्रो आदी के भी भैकावे में न आकर बलकि बीएसपी के ही रहे बहतरी शाशन काल को फिर से यहां सत्ता में वापिस लाना है जिसकी इस समय परदेश की जनता को काफी सक्त जरूरत भी है इसके इलावा बीजेपी का ये कहना कि इस बार चुनाव में बीजेपी तीन सो से ज़्यादा सीटे जीतने वाली है तो इसमें अभी कोई ज़्यादा दम हमें नजर नहीं आता है बरना फिर ये पार्टी चुनाव होने से कुछ समय पहले यहां आए दिन ताबर तोड असंक के घ कच्छे कारियों के उद्गाठन वे लो कार्पन आदी नहीं करते हैं साथ ही ये पार्टी अपने केंद्रिये नेताओं वे केंद्रिये नेताओं वे केंद्र सरकार के वरिष्ट मंत्रियों को भी अभिया थोक में नहीं भेजती इनके साथ-साथ यूपी सरकार के मुखे मं इवं मंत्रियों वे पार्टी के वरिष्ट नेताओं को भी एक एक जिले में फिर कई-कई बार नहीं जाना पड़ता तथा नहीं इनको चुनाब घोसित होने से कुछ समय पहले यहां परदेश की जनता को वे छात्रों आधी को भी किसम किसम के लालश आधी नहीं देने रही है लेकिन ये सब परदेश की जनता काफी अच्छी तरह से समझ रही है इसलिए मुझे पूरा भरोसा है कि यूपी की जनता अभी इनके किसी भी परलोभन वेहतकंडे आधी के भैकावे में असानी से आने वाली नहीं है बलकि इस बार बीएसपी की जरूर बलकि इस ब पड़े पदा अधिकारियों आधी पर पूरा पूरा भरोसा भी है जो मेरे दिशा निर्देशन में अपने अपने छेतर की परतेश विधान सब्वा में उसके सभी पोलिंग बुतों के छेतर में वहां के लोगों को हर मामले में चुनावी तोर पर जागरू करने में लगे हैं वैसे भी अब परदेश की जनता वास्तव में यहां परिवर्तन चाहती है और अब बीएस पी को इस सत्ता में लाने का अपना काफी कुछ मन बना चुकी है इस उमीद के इस उमीद भरोसे के साथ ही अब मैं अपने बात यहीं समाद करती हूं धन्यवाज ऑसको से लैए इसके बारे में मुझे यही कहना है कि जब सेंचर में कांगरेस पावर में होती है तो कांगरेस यहें काम करती है बीजेपी सेंटर में पावर में बीजेपी भी यही काम कर रही है तो जब कांग्रेस पावर में होती है तो फिर बीजेपी यही आरोप लगाती है और जब बीजेपी है तो अब दूसरी पार्टी अब कहां तक सचाई है यह तो मैं नहीं कह सकती हूं लेकिन जब यह आम चर् इसके बारे में मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अभी जो आप वो थूटी की बात कर रहे हैं तो हमारी पार्टी के लोग अपने अपने जिले में जब इनको उदर के जिला निर्वाचन अधिकारी बलाते तो अपनी थूटीयां वहां पर ये रखते हैं और इसके इलाबा जो आपने दूसरा सवाल पूछा है कि बोट को जो है आधारकार्ट से जोडने वाली बात है तो मैं इसके बारे में हमारी पार्टी का मत ये है कि ये बहुत महत्पूर्ण मामला है और इसको जल्द बाजी में पार्लेमेंट से ये पास कराना मैं समझती हूँ ये ठीक नहीं है इसके उपर पार्लेमेंट में पास कराने से पहले या इसको बिलको पास कराने से पहले सेंटर गोवर्मेंट की जिम्मेबारी बनती थी कि लोकसभा और राजेसभा में इस पर खुली पहले बैस होनी चाहिए थी और ये बैस नहीं हुई जल्दबाजी में इसको हाउस में लाया गया है तो हमारी पार्टी इससे सहमत नहीं है क्योंकि ये मामला अतिकंभीर है मंदीर निर्मार के पहले वहां पर जो जमीनों को लेकर के बड़ा विवास्ता बड़ा परिक्षा वो घटना कहते देखते हैं आप क्या सब्सक्राइब ये मामला अतिकंभीर है और इस मामले की उचिस तरह जांच होनी चाहिए और हमारी पार्टी तो ये चाहेगी कि माने सुप्रीम कोर्ट इसमें दखल दे तो ज़्यादा भैतर होगा और यदि ऐसा कुछ हुआ है तो मेरे खाल स्टेट गौर्वर्मेंट को इसको गंबीरता से लेना चाहिए और सेंटर को भी इस मामले में दखल दे कर स्टेट गौर्वर्मेंट को उनको निर्देशित करना चाहिए कि जदी कुछ ऐसा हुआ है तो जो भी कुछ जमीन वगारा उन्होंने खरीद फरूप किया है तो वो रद होनी चाहिए क्या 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 दुवारा रिपीट करो इसके बारे में मैं कई बार आपको बता चुकी हूँ फिर मैं बताना चाहरी हूँ कि उनका जो अरोप है तो वो जो अरोप लगा रहे तो हो सकता है उसमें सचाई हो तो इस मामले की जांच होनी चाहिए और उनकी जो शिकायते हैं स्टेट गॉर्मेंट को चाहिए उसको दूर करना चाहिए यह तो वक्ती बताएगा जब रिजल्ट आएगा तो फिर आप मेरे से सवाल पूशना आपको बता दिया जाएगा जो मैदान में जो इदर उदर घूम रहे हैं उनको घबराट है उनको बड़ी घबराट हो रही है पता नहीं वो पावर में आए ना है बीजेपी को भी हो रही है सपा भी सोत रही है तो इसलिए ये बिचारे मारे मारे घूम रहे हैं तो हमारी पावर्टी के लोग अपने जमीन पे उदर जो है हर पोलिंग बूत स्तर पर अपने काम में लगे हैं और जब वक्त आगा तो आपको बता दिया जाएगा कि मैं मैदान में कब निकल रही हूँ क्या क्या बोला देखो इस सम्मंद में मैंने एक बार नहीं कही बार तो स्टेट गवर्मेंट को आगा किया है और प्रेस में भी मैंने बूला है कि उनके मामले खतम होने चाहिए है और उन्होंने कोई किसी के साथ अन्याय अत्ताचार नहीं किया था अपने वो जाएग मांगो को लेकर वो मैदान में उतरे थे तो ये मामला लंबे अर्से से अटका पड़ा ये अच्छी बात नहीं है और स्टेट गवर्मेंट को इसको देखना चाहिए और इस मामले को पाले मेड में भी हमारी पार्टी ने इसको कई बार उठाया है अब आपके पास कोई सवाल नहीं बचाएगा धन्यवाद